हलो प्रेंस रतला मी जाएके मैं आपका वेलकम हैं आज मैं आपके लिए रक्षावंदरनी स्पेशल मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप घर की ही सामगरी से बना सकते हैं चक्की कई तरह से बनाई जाती है जैसे बीना चाशनी के बीना मावाब मलाई वाली या फिर मुठिये बना कर आज मैं सबसे बेस्ट तरीका आपको बताऊंगी थोड़ी मेहनत है पर इसका टेस्ट बहुती ला जवाब आता है इस मेथट से आप एक बात जरू ट्राय करें तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं बेसन चकी बनाने के लिए यह मेंने 1 किलो बेसल लिया है यह न तो जादा मूटा है और नहीं जादा बारिक मतलब यह सावा नमबर बेसन है अब हम इसमें मोन के लिए घी डालेंगे तो यह में एक कप घी डाल रही हो मतलब यह 200 एमेल घी है गी को हमें अच्छे से मिक्स करना है इसे हम दोनों हाथों से रब करते हुए इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि मोन जो है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए बेसन और गी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है अब हम क्या करेंगे थोड़ा सा बेसन लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसके मूठिये बनाएंगे मूठिये बनाते समय आपको बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है बस इतना पानी डाले कि मूठिये आसानी से बन जाए मतलब आप इसमें जितना कम पानी डालेंगे उत्ते अच्छे आपकी चक्की बनेंगी अब देखिए हम क्या करेंगे इसमें से थोड़ा सा बेचान लिगे और इस तरह से दोनों हातों से इसे हम प्रेस करेंगे और बीच में हम उंगली से इस तरह से दबा देंगे तो देखिए इस तरह से हमें सभी मुठी बनाने हैं ये मैंने कड़ाई में घी लिया है और इसे अच्छी तरह से मैंने करम कर लिया है अब हम इसमें मुठिये फ्राइ करेंगे तो इसमें हम 3-4 मुठिये फ्राइ करेंगे मलब इससे जादा हमें मुठिये फ्राइ नहीं करना है जितना है इसमें आए घी में आजाए उतने ही मुठिये हम इसमें डालेंगे मुठी हैं हम medium flame पर fry करेंगे और जब तक इसमें हलकी सी एक side से coating ना हो मतलब ये हलकी से fry ना हो तब तक इसमें चमच नहीं लगाना है एक side से थोड़ा सा ये fry हो गया है तो अब हम इसे पलट देते हैं गेस की flame आपको एक जैसी ही रखना है मतलब medium flame ही रखना है आपको कम जाता नहीं करना है और इसे हम crispy होने तक मतलब हलका गुलाबी होने तक हम इसे fry कर देंगे बीच बीच में आप इसे पलटते रहें ताकि ये नीचे से चले नहीं तो देखिए मुठी है बहुत अच्छे से fry हो चुके हैं मतलब इसका हलका गुलाबी color आ गया है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं इसी तरह से हमें सभी मुठी है प्राए करना है ये मैंने बाकी सभी मुठी है बना दिये हैं इसे भी हम इसी तरह से प्राए कर लेंगे अब हमें मुठिय ठंडे करना है तो किसी भी चीज से हम इस तरह से मुठिय को फोड़ देंगे ताकि मुठिय जल्दी से ठंडे हो जाएं इस तरह से मुठिय बना कर अगर आप चक्की बनाते हैं तो ये 15 दिन तक खराब नहीं होती है मतलब आप कहीं भी इसे ले जा सकते हैं इसलिए एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राय करें आप देख सकते हैं मैं मेडियम फ्लैम पर ही मुठिय फ्राय कर रही हूं और इसी फ्लैम पर में सभी मुठिय फ्राय करूंगी बाकी मुठिय भी हम इसी तरह से पोड़ते जाएंगे और इसे हम ठंडा कर लेंगे मुटिये मेने अच्छी तरह से ठंडे का लिये हैं अब हम क्या करेंगे इसे जार में डाल कर और ग्राइंड कर लेंगे अब देखें ये मेने एक चलनी लिये ये गेहों के आटे से थोड़ी सी बड़ी चलनी है मतलब आप जिससे गेहों का आटा चांते हैं वो चलनी से थोड़ी सी बड़ी आपको लेना है अगर आपके घर में इस तरह से इस्टिल की चलनी है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं इसे हम चलनी से जान लेंगे इसे क्या होगा कि कुछ टुकड़े रह जाते हैं और कुछ अच्छे से पिसा जाते हैं देखिए इस तरह से इसमें कुछ टुकड़े रह गए हैं तो इसे हम चार में वापस डाल देंगे और फिर से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से हम सभी मुठी ग्राइंड कर लेंगे ये देखिए मैंने इसे इस तरह से तयार कर लिया है और मैंने इसे थोड़ा सा मूटा रखा है ताकि हमारी चक्की दानेदार बने अगर आप इसे बारिक चलनी से चानेंगे तो हो सकता है आपकी चक्की कम दानेदार बने ये जो कड़ाई का घी है इसे हम एक बाउल में चलनी से चान देंगे इसे हम बात में भी यूज़ करेंगे हमने जो मुठे का दर बनाया है उसे दो फाग में कर लेंगे मतलब आदा दर हम अभी सेख लेंगे और आदा हम दूसरी बार में सेखेंगे दर गरम हो जाए तब तक हमें गेस की फ्लेम तेची रखना है अब इसमें दो बड़े चमज घीटा लेंगे जिसकी में मैंने मुठी फ्राइक किये थे वही की मैंने इसमें यूज़ किया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम मिडियम टू हाई फ्लेन करके बदामी होने तक सेख लेंगे यह देखिए हलका सा यह बदामी कलर हो गया इसका इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं जो बाकी बचा हुआ दर है उसे भी हम सेख लेंगे इसी तरह से और इसमें भी हम एक चमज घीटाल देंगे अब हम कड़ाई में एक किलो शक्कर लेंगे मतलब हमने एक किलो बेसन लिया है तो एक किलो ही शक्कर लेंगे मतलब जितना बेसन लिया है उतना ही हमें शक्कर लेना है शक्कर डूब जाए उतना हम इसमें पानी डालेंगे बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है वैं शक्कर डूप जाए इतना ही हमें इसमें पानी डालना है शक्कर को हम अच्छी तरह से मेल्ट होने देते हैं गेस की प्लेम तेजी रखेंगे शक्कर अच्छे से मेल्ट हो गई है अब हम चाशनी को साफ करेंगे मतलब हमें चाशनी को ट्रांसपरेंट करना है तो उसके लिए हम इसमें 1 volt cup दूट डालेंगे मतलब 4 बड़े चम्मच दूट डालेंगे इससे जादा हमें दूट इसमें नहीं डालना है इस तरह से पेला कर डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम चम्मच बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे और गेस की फ्लेम हमें देची रखना है अब हम गेस की फ्लेम स्लो कर देंगे अब देखिए जो शक्तर का जितना भी मेल है वो चारो साइट जम गया है तो इस तरह से हम धीरे से चम्मच से निकालेंगे इसे आप जल्दी में नहीं निकाले अगर मेल भिखर जाएगा तो आपको निकालने में दिक्कत आएगी तो इस तरह से आप धीरे से कॉर्नर से लेते हुए इसे निकाल लें आप ये देखिया चाश्णी हमारी कितनी साफ हो गई है गेस की फ्लेम हमें तेजी रखना है और ये देखिये चाश्णी का मेल इतना निकला है मेल निकालने से क्या होगा जो हमारी चक्की का कलर ही वो दिखने में बहुत अच्छा लगेगा अब हम इसमें बन फोट चमच केसरिया कलर डालेंगे चाशनी तैयार हो रही है तब तक हम क्या करेंगे दूसरी साइट मावा सेक लेंगे ये मैंने 7500 ग्राम मावा लिया है इसे हम नरब होने तक सेक लेंगे मतलब इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है सिर्फ मावे को हमें थोड़ा सा नरम करना है मावा नरम हो गया है अब हम गेस की फ्लेम बंद कर देंगे अब हम इसमें एक बड़ा चमच इलाइची पाउडर डालेंगे और इस तरह से इलाइची को मावे से कवर कर देंगे ताकि मावे में इलाईची की खुश्बू चले जाए ये हमारी गोडी बन चाशनी तैयार हो गी है तो देखे प्लेट में इस तरह से आप टालें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें और देखे आप हाथ से भी इस तरह से आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा आप चाशनी ले और हाथ में इस तरह से उंगली से करें तो देखे ये टूट नहीं रही है बिल्कुल खिचा रही है पर टूट नहीं रही है और देखे ये जम गई है चाशनी ये वाली भी तो ये मतलब हमारी चाशनी परफेक्ट बनी है आप इसमें हम तुरंत मावा डाल देंगे जैसी चाशनी पक जाए आपको गेस की फ्लेम बंद कर देना है जैसी चाशनी पक जाए वैसी आप इसमें मावा डाल दें अगर चाशनी और गाड़ी हो चाईगी तो आपकी चक्की ठोस बनेगी तो आप इस चीज का जरूर ध्यान रखें जैसी चाशनी आजए वैसे ही आप इसमें मावा डाल दें ताकि चाशनी आपकी गाड़ी ना हो और इसे इस तरह से आप मावे को अच्छी तरह से मिक्स कर लें पांच से साथ मनिट बाद आप चाशनी को थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहें ताकि चाशनी ज़्यादा पके नहीं केसर के दागों को इस तरह से प्रश कर लेंगे सौरी फ्रेंड्स मैंने इसमें केसर डाली है थोड़ा सा वीडियो इसकीप हो गया है ये देखिए मावा अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पुराता मिक्स करेंगे और इस तरह से इसे मिक्स करते जाएंगे आपको एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके डाले और इस तरह से कंटिन्यू मिक्स करते जाएं देखिए ये बहुत अच्छे से मैंने mix कर लिया है इसे और इसे अब हम तुरंत ट्रे में डाल देंगे ये मैंने सभी ट्रे में गी लगा लिया है ताकि जब चक्की जम जाए तो आसानी से निकल जाए जल्दी से हम सभी ट्रे में इसे जमा देंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी से चक्की जम जाती है और आपको जितनी मोटी जमाना या पुत्ती मोटी जमा सकते हैं और इसे हम हलका सा इस तरह से टेप करेंगे दूसरी ट्रेय में भी हम जमा देंगे और एसा टेप करने से चक्की एक जैसी जमेगी उपर से थोड़ी सी बादाम कटी और पिस्ता लगा देंगे हम आप इसकी जगे चांदी का वरग भी लगा सकते हैं चक्की को हम थोड़ी देर जमने के लिए रख देते हैं और थोड़ी सी ये सैट हो जाएगी तब हम इसमें कट लगाएंगे ये देखिए चक्की थोड़ी सी सैट हो गई है अब हम इसमें कट लगाएंगे चक्की आपको जैसी छोटी बड़ी काटना है आप पहले उस साइज में इस तरह से कट लगा ले इससे क्या होगा कि आप जब कटिंग करेंगे चक्की की तो आपकी चक्की एक जैसी एक ही शेप में कटेगी